बताएंगे, डंके की चोट पे खड़े होकर बताएंगे, मस्जिद के पिकर पे खड़े होकर बताएंगे हेलो एवर्यवन, सलाम नमसे संसिकाल, जहां भी हैंप अमीद करते हूं आप लोग ठीक ठाक होंगे, आई नो मैं थोड़े और से खायब थी, मगर आज मैं आपके लिए एक और बहुत मज़ेदार इंटर्व्यू लेकर आई हूं और एवन दो मैं अपने आपको बहुत एक्स लगा ऐसा कि उन्होंने भी इस्लाम को छोड़ दिया, यह एक पाकिसानी आए वो बता देंगे आपको मगदेर, इस अग्रूप ऑफ एक्समूसिम्स ऑफ पाकिसान के नाम से और यह उनी के ग्रूप से हैं, और इनसे आज हम बात करेंगे, इनकी नाम जो है वो अब्दुल अब्दुला, एड करती हूँ, जी अब्दुलाजी मैं आपको सलाम करूँ, नमस्ते करूँ, परणाम करूँ, गुड मॉर्निंग, जो भी आप करना चाहें, यह तो सारी सोशल ग्रेसे हैं, तो जो भी जो भी आपको बेतर लगे, चले, क्या हाल है आपका, मैं बिल्कुल अच्छा कापस मैं है, तो आपके साथ थोड़ी बहुत आज बात होगी, थोड़ा बहुत आपके इंट्रोड़क्शन हमें चाहिए, फिर हम आपकी जर्नी पर जाएंगे, तो थोड़ा साथ बताएं कि आप कहां से हैं, थोड़ा पनी फैंपली का जैने, प्रिसाइसली, कि कि आपकी फैंपली से साथ करें, कि आपकी फैंपली क्या बहुत रिलिजिस थी, या या थोड़ा सा बच्पना, ठच अपन दाट, अब फिर हम आगे एक एकर के क्वेशन करते हैं, जी बहुत, ठीक ठीक, तो औरीजनली मैं तो पाकिस्तान से हूँ, और तकरीबन अब जैसे यूजवल जो प्री डॉमिनेंट एक सेक्ट है, पर्वे सभीर में, बरेलवी सेक्ट है, तो हमारे मेरी भी वही फैंबली थी ना, सुन्नीयों में से हम लोग बरेलवी सेक्ट में से थे, और फैंबली ऐस सच कोई रिलिजिस थी यह नहीं, ठीक वो रिलिजन तो आप को पता है, जब एक आप 90% है कैसी कंट्री में हो, जिसके अंदर 90% मुसल्मान है, तो रिलिजिन की एक आपको जलक हर चीज में नजर आती है, यह पाकिस्तान के सिनेरियों में तो आपको पता है कि एक ही डॉमिनेंट रिलिजिन है, पाकिस्तान में, और वो है इसलाम, जो क कल्चरली भी काफी जादा लोगों के अंदर रचा बसा हुआ है, और जाहिर सी बात है, पार्टीशन के बाद से वो वाला भी एक हिसाब किताब बिलकुल खताम हो गया है, जो थोड़ी सी एक डावरसिटी थी, दूसरे रिलिजिन्स भी मिल जाया करते थे, फिर उसके मेजर जिनका चंक नहीं था ना सुसाइटी में, तो उन सब के जाने के बाद जब तक जिस टाइम तक हम लोग पैदा हुए है, उस वक्त तक बिलकुल एक 90% से उपर वाली सिचुएशन थी इसलाम की, तो ऐसे ही एक माहूल में के भाई स्कूल में भी एक इसलामियत है, और माशरे में जाएंगी, वहां भी एक पूरी तरीके से कल्चर और सारी चीजों के अंदर इसलाम जो है, वो रचा बसा है, तो वैसे ही मेरा भी बैग्राउंड था, लेकिन फैमिली एजुकेटिट थी, तो इसकी वज़ा से इतनी ज़ादा कोई स्ट्रिक्ट नहीं थी, लेक मेरे घर में मुझे आद है कि हमारे घर में जित्ती भी ओरते थी, वो बगर दुट्टे के गूमती थी, तो सड़ी पहनती थी, तो आप कल्चर अगर में भी दुट्टा सर पर रखना है, और अल बल्कुल बल्कुल सही बात कह रही हैं, मैं अपने फैमिली की ओरतों का बता सकता हूं, हमारी जो वालदा बगएरा थी, या जो हमारी फैमिली में औरती थी, तो वो चूंके वरकिंग विमन थी, इसलिए जाहर सी बाते जब बाहर निकलती थी, तो वो एक खास किसम का जो अटायर होता है, मतलब उस टेम पे इतना भी नहीं था, अब तो यह है कि स्ट पांच साल की बच्ची है, नरसरी की एच की होगी, या किंडर्गाटन की एच की बच्ची होगी, वो जो है, उसको इन लोगों ने सकार्स पहनाए में, या उसको अबाया पहनाए में, ठीक है, वो एक क्यूंकि उसके अंदर भी, अब्दुला, प्राइवेट स्कूल जो थ प्राइवेट चंद जो पॉश किसम के स्कूल्स है, उनके लावा तो हर जगा भी आई है, जिन स्कूल्स की आप कर रही है, जिन इस इंस्टूशन की आप बात कर रही है, वो दो कोई, मैं समझता हूँ, वन या टू परसेंट पाकिस्तानियों के बच्चों को के केटर करते यहां हो देख्टू के अब्यूस्ली एक Financial भी मसला हुता ना लोगों का इन साब institutions को आफोर्फ करने का तो जो जर्नल जो लोग हैं जो आम लोग वो ऐसे ही स्कूलों में जो के गली महलों में या किसी टाउन में या कोई बाड़ा स्कूल होता है वो भी प्राइवेट होता है स्कूल भी कह सकते हैं उसके अंदर प्राइविट भी कह सकते हैं सबका अब तो यही वो है फिर वो एक इस्लामिक एडुकेशन वाला भी एक मसाला है ना के हमारे स्कूल में जो है दीनी और दुनिया भी उन्हों तारीम दी जाती हैं तो वो लोग भी यह वाला यूएसपी इस्तिमाल करते हैं के देखो हम बच्चों को इसलामी तो तरीका भी सिखाते हैं तो वो एक इस किसम की कमसकं ग्रूमिंग हम लोग की नहीं हुई थी जब हम लोग छोटे थे लेकिन अब ऐसा भी चल रहा ह तो यह सिनेरियो था उस वक्त तो बाची फैमिली का अगर मैं बताऊं तो इतना ज़्यादा कोई रिलीजिस नहीं बस एक सो सो से रिलीजिस फैमिली थी लेकिन जाहर सी बाते जो सारी एक औबजर्विशन और एक पूरी एक वो होती है जो तासुर होता है पूरा एक इसला सरी है हम तो फॉलोर ही नहीं कर तो अगते हैं तो आप बताईए कि मैं हर की सीजिए पूछती हूं इससी होगी है तो मेरे दिमाग में जब सवाल आया ता मुझे आदे मैं ऐसी होंगी कोई 10-11 साल की होगी तो बच्पन में आपके पुल गयां कि खवाल आया कि और प्हार समझ भी निया है कि क्यों है ऐसा फिर मगर आप भूल गए उस चीज़ के बारे में then you moved on still believing because this was your belief कोई ऐसी है कोईट बच्चपन में ये थोड़ी सी contradiction होती थी कि आपको पता है ना कि ये जो सुनी सुनी इसलाम के अंदर जो बरियलभी सेक्ट होता है उनकी खास किसम की practices होती है मिलाद मनाना और दुरूद पढ़ना और रसुल आल्ला की जो जात को है बहुत जादा एहमियत देना और वो जो पूरा हिसाब किताब होता है मजारों पे जाना ठीक है ना सेंट्स वगरा के जो मजारात होते हैं यह सब चीजे जब थोड़े बड़े होना शुरू हुए तो फिर वो जो टाइम स्टार्ट हुआ था ना जब एक किसम का यूं समझें आपके देवबंदी इसलाम का जब ज़्यादा परचार हुआ यह जो तबली ही जमात वाले तो इन लोगों ने फिर इन चीजों पर क्रिटिसाइस करना शुरू हुआ तो फिर हमें फिर हम लोगों ने उन चीजों पर क्वेस्चन किये के भाई दुरूद पढ़ते हुए जो यह वो अंगूठे जो यह वो चूम के आँखों से नहीं लगाने चाहिए और फलाँ फलाँ यह वो यह सारी निटी ग्रिटीज होती हैं इनकी आपस में सेक्टेरियन तो उनकी वजह से क्वेस्चन आए कि कौन सा इसलम सही है जो हम जिस सेक्ट को या जिस पूरे एक कल्चरल मिल्यू में हम रहते हैं वो सही है यह जो अब बता रहstäए कि यह गलत है दूरूद नहीं आई पढ़ना चाहिए वैसे नहीं पढ़ना चाहिए आइसे न के जणा चाहिए और वसीला किसी और को नि बनाना चाहिए स्लिद लल्ला से मांना चाहिए इस अब चाहिए؛ ॉता अब थिस होड़ थे थोड़ी सी confusion गरूर कैदा हुई ना दिमार में किया एज होगी आपकी what do you think उस वक मेरी जो समझिये आपके college के बाद की एज लगा लें college की एज लगा लें अचा-चा-चा तो अब मुझे like coming back to the future अपने का भी आपको इसाम चोड़े पाँछे साथ हुए राइट तो वो क्या ऐसी वो थी जिसे क्या तेना final nail in the coffin वो क्या थी ऐसी चीज जहां पर आपने का बस अब और नहीं आपना process बताएं के for some people it can take a long time चंद लोगों के लिए होता है चोटा सा period होता है अगर मैं अब री कलेक्ट करूँ तो यह जो 9-11 वाला वाकिया हुआ था उसने काफी जो है ना एक किसम की वो पैदा की थी ना एक अपने दिमाग में internally एक conscious किया था कि यार यह इसलाम जो है वो उसको लोग इतना criticize कर रहे हैं तो वैसे तो जायर सी बात है आपकी एक cognitive dissonance होती है जब आप एक religion में होते हो आप एक belief आप एक faith के अंदर चल रहे होते हो तो आपको वही सही लग रहा होता है और पाकिस्तान जैसे मौशरे में जहाँ पे फिर्फ वही एक religion हो वहाँ पे आपको दूसरी तरफ तो देखने का मौका ही नहीं मिलता ना बलके नहीं मौका मिलता और नहीं कोई कहीं से आपको ऐसी कोई वह मिलती है लिए देखे ना दूसरे religion को यहाँ पे गार सी बाते अब majority में हैं अगर मुसल्मान तो उनको वह वाला आपको भी पता होगा कि उनको वह वाला हिसाब किताब society में मिलता नहीं ना ना ही वह तबलीख कर सकते दूसरे religion ना उनको तबलीख करने की वह तो वह जो एक पैदा होता है ना comparison के भई देखें के भई कौन सा religion सही है वह वाली situation तो कभी पैदा नहीं हुई हाँ 9-11 के बाद एक बहुत जो एक पूरी political situation पूरी globally बनी थी और उसकी वैसे पाकिस्तान के अंदर भी जो सब कुछ हुआ तो उसमें जरूर ये question आया कि यार ये जो लोग कहते हैं कि भई ये religion of peace है और terrorism करते वे नजर आते हैं और terrorism पहलाते वे नजर आते हैं फिर हमारी हकूमतों के भी बीच में connections निकल आए और वो सारी भी चीज़ें निकल आए उसमें बहुत जो है ना एक तरीके से effect किया ना दिमाग को कि यार ये इस चीज़ को देखना चाहिए कि ट्रू इसलाम क्या है तुरा ट्रू इसलाम को जाना जाए कि ट्रू इसलाम की क्या हो है तो वहाँ से एक किसम का comparative और critical analysis शुरू हुआ कि सच को तलाश करने की कोशिश करें ठीक है चलो पैदा तो हुए थे एक फिरके में अब देखते हैं कि असल जो सच है जो असल टीचिंग्स है जो के टू टीचिंग्स है इसलाम की वो क्या थी तो उसी से ये सारा skepticism का process इस्टार्ट हुआ और अब चलते चलते यहां तक आ गए वैसे अगर उसी पर आप चले जाए ना मैं तो खेर मेरे तो अलगी जर्णी थी मगर आम जिस सिंग के इसी पर आप चले जाओगे इसलाम के खुद कितने सेक्ट्स है और उन सेक्स में लोगों के क्या क्या बिलीव है तो इसी में जाके वो आपकी कांच की जो गुड़ी आयना वो तूट जाती है मैं खुद यहां पर तीन चार पैनल पर मुसल्मान होते थे मेरे पास और मैं वो आयत खोल के बैठ जाती थी और अवरत की पिटाई वाली और हारे किसी ने अपने अलग देना एक कहता है मारते हैं एक कहता है निडिवोर्स का लिखा है एक कहता है आइस्ता मारो एक कहता है मारो है ही नहीं यूनो वर्ला ही सब के अपने अपने वो बने वे हैं तो फिर वही पिर सवाल आ जाता है कि किस का खुदा को मैं मानूँ मुझे बताओ ना मैं तो मानना चाह रही हूं खुदा को मगर तुम लोग मुझे ये बता कि किसका खुदा सही है और मुझे गैरेंटी किसे जन्नत मिलेगी तो मगर वो फिर जवाब नहीं आता है इनके पास से बिल्कुल ऐसे ही है और अभी भी यही सुरतिहाल है सारा इंटरप्रेटेशन का हेर फेर है दोनों साइड ना कोई कहता है इसकी ये इंटरप्रेटेशन है कोई कहता है इसकी वो इंटरप्रेटेशन है लेकिन जो चीज मिस हो जाती है वो यही मिस हो जाती है कि जब आपने एक टेक्स क्लेम किया हुआ एक अबजेक्टिव बींग की तरफ से तो उसको क्यों समझनी आया कि वो ऐसी लेंग्विज में लिखे कि जो बिलकुल क्लियर हो ना दुनिया भर के लोगों के लिए तरफ से बड़ा तो सवाल यह है ना ठीक है इंट्रिप्टेशन आप करते रहो अपनी तरफ से जो भी आपको करनी है जैसे यह सुरह निसाव वाली आयत की करिया अपने बात लेकिन बात तो यह है ना कि आपने कुरान अपना इसलाम और कुरान का मसला यह है कि यह बिलकुल लिटरल वर्ड ओफ गॉड के तौर पे पेश करते हैं वर्ड ओफ गॉड है यह कोई इंटरिप्रेटड चीज नहीं है यह कोई आलिमों की लिखी हुई जैसे दूसरे मजाहिब है उनमें वो तो आलिमों की एक किसम की याददाशते हैं अपनी वो है ना इंटरिप्रेटेशन है वो एक इंस्पार्ड टेक्स्ट है लेकिन पुरान को कहते हैं यह तो वर्ड ओफ गॉड है तो वर्ड ओफ गॉड में वर्ड ओफ गॉड में तो उस दिन बात ना स्पेस पे एक बात चल रही थी अब यह है ना कि जब आपके दिमाग में यह जाते है ना फफर बन्ड वह रुखता नहीं थी में ठेक्राइब केmax में इस पतता है की यह एप बंदा यह एक बंदा आया क्लेम करता है , स्टार्ड करता है कि मुसा इसे थे आदम जो था पिर मुसा पिर ईसा ये सारे बोक्स जो है ये थे अल्लह में नहीं वेजी है तो जो मैंने उससे फिर यह पुझा कि भई इन बोक्स तुम लोग मान रहे तो तुम लोग मान रहे हो वही चीज है ना कि बिलाइंग चीज को फॉलो करे हो जो पहले कि लोग है अब करें अब कि अपल एंपने ने है नहीं देड़े हैं और अट जो पहले आी तो जो पहले आई वह ज़त हो सकती है यानि के एंग्स चार्व मैं एंगे एक खुन होता है वहाँ पर एक आई विटनेस खड़ा है वो अपनी हो देगा गवाही राइट और एक बंदा है जो उस इंसिडेंट के होने की एक महीने बाद जाकर लिखता है उसके बारे में किस की बात में ज्यादा दम होगा पर वो क्याते हैं कि आपके बास अबतल लही है मेरे पास वही है विए आत ना बदा जाता है So, आप मुझे यह बताएं कि Islam में, even though there's so many ridiculous things, उसमें एक कौन सी ऐसी बोंगी में कहती हूँ आपको जो हच से ridiculous लगती है आपको, एक चीज़, बहुत मुश्की लोगा आपको, आपको मैं explain करने के लिए एक उसूल बता देता हूँ, एक principle बता देता हूँ, बड़के जिन principle की बन्याद पे आप जो है वो गालिबन किसी भी जो है ना, इसलाम समेथ, किसी भी religion को आप उसकी कसवटी पे रखके चेक कर सकते हैं, और फिर उसके बाद आप उसको accept कर लें या reject कर दें, अपने लिए personally, not आप उसको ले जाके फैलाएं पूरी दुनिया में, इससे कोई फा अबी भी नए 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 religions भी बन रहे हैं, जो open societies हैं, जहांपे आजादी है लोगों को अपने अपने faith को या अपनी ideologies को express करने की, वहांपे नए नए religion अभी भी वजूद में आ रहे हैं, और लोग खुश हैं अपनी अपनी thoughts के हिसाब से, अपने अपने नजरियात के हिसा कि जब आपके religious beliefs जो हैं, वो established scientific facts के साथ, जो है, मिल नहीं सके न, उनको justify नहीं कर सके, जैसे एक simple सी मिसाल, सादी सी मिसाल है, creation की जो कहानी हैं मुखतलिफ चीजों में, मुखतलिफ अधियान में मौजूद हैं, religion में मौजूद हैं, Islam के अंदर भी एक creation की कहानी है, फिर दूसरे, जिस religion के bunch में से Islam निकलता है, उसके अंदर भी creation की कहानी है, तो अब हमें scientific facts की सुरत में पता है कि creation किस तरीके से हुई थी, जमीन दी creation मिशाल के तरुपे किस तरीके से हुई थी, और इसकी history क्या है, आप वो scientific facts देख लें, उससे आप compare कर लें, तो आपको religion जो है, वो एक false किसम की उसके पर खड़ावा नदर आएगा, एक बात तो यह हो गई, अब जैसे big bang theory के बारे में जो है, वो overwhelming evidence है, और सारी जो आगे की scientific discoveries हैं, इस शोबे में, वो इसी की बुनियाद पे जो है, वो सारी चल रही है ना आगे, तो हमने पता है कि वह यह जो observable universe है, वो कितने billion years old है, और अगर मजाहिब की definitions को देखें, तो यह हजारों साल का किता बताते हैं के 6000 साल पहले दुनिया शुरू हुई थी, या कितने साल पहले शुरू हुई थी, जबके हमारे पास evidences मुझूद हैं, जमीन की geology के इल्म से, और जो पूरी tectonic plates के इल्म से, फिर हमें fossils मिलते हैं, पुराने पुराने, उसके इल्म से, हमारे पास एक objective scientific picture बनत है, उसके उपर कहीं से भी ये religion जो हैं वो पूरे नहीं उतरते हैं, तो बात वही है ना कि आपने claim इतना बड़ा किया हुआ है, तो फिर evidence भी बड़ा आपको चाहिए, लेकिन वो बड़ा evidence किसी के भी पास मुझूद नहीं, तो इस सूरत में फिर, इनसान का skepticism बढ़ता ज जाता है कि जिस खुदा को, जिस अल्ला को यहीं नहीं पता कि उसने दुनिया कैसे बनाई भी है, claim तो किया है उसने, कि दुनिया मैंने ही बनाई है, लेकिन उसको पता नहीं है, कि वो क्या पूरा process था, जिसके through मैंने दर्जा बादर्जा evolve हुई है ना, दुनिया भी तो, मुक्तलिफ stages में आज जो हमें शकल नजर आती है, वो एक evolve शकल हमें नजर आती है, तो यह बहुत बड़ा reason है, जिसके आप मेजर religions को छोड़ सकते हैं, जो मेजर मेजर religions को इसकी मैं एक मिसाल इस तरीके से देती हूँ, कि आप अगर गाड़ी खरीदते है ना, तो उसके सा यह बहुत है। आप को मिलता है, यह है, इसको इसकैसे अने सित्स्स कर करना है आपने, इसका सिके सा और हर चीज ए लिखी है तो बन्दा जो हो जाए। नहीं जो शब्स्तीच बटे दिपाने है कि आपका है इंटलेक्चिल लेवल कितना है, यह जो सम्तीम स्टाइस, एंव तो पूरी डीटेल है ही नहीं राइट अगर अगर अल्लामिया नहीं हमको बुकलेट भी है उन जिससे हमको पनी लाइफ गुजारनी है मगर उस बुकलेट में इंफरमेशन दी नहीं है अब बंदे का दिमाग सोचेगा ना कि भी काइनात में क्या है I don't think कि कोई चीज ऐसी मे इतनी हमारे बास गैलक्सी हैं इतने हमारे बास बहुत बताता है ना हमको यह चीज तो उसमें बहुत सारी चीज इन में डंडी मारी भी है अगर आप देखो यह घलत हैं scientifically so you have to question this आजकल के समाने में you have to question this मगर at the same time जिस तरही के से अब मैं देख रही हूं कि even though हम progress कर रहे हैं technology के वाइस at the same time we are dumbing down people लोग और dumb होते जा रहे हैं क्योंकि technology की वज़े से right we are always glued to this आपको 10 किसम की information दी जा रही है मगर you're only observing जो चीज आपकी interest की है तो वही चीज आपके दिमाग में brain washing करके feed की जा रही है and then you're becoming a sheep टीक है तो अब मेरी समझ में आता है कि यह जो human nature है ना follow करने का and to believe in la la land things यह हमेशा से रहा है और इसी वज़े से मुहमाद साहा थे जितने लोग आयती successful रहे to get them in going and doing this जैसे आपने का आज भी religion है right अगर मेरे अंदर dumb है ना मेरे अंदर वो power करने की तो मैं भी कल religion start करके लोगों को अपने पीछे लगा सकते हूं that's how the cults are born तो Islam is like a cult तो यह यह नहीं के उस जमाने का बंदा या आज हाँ यह हमारे पास प्रूफ हैं अगर आप प्रिटी शूर और यह है I think documented के truth defend नीचे बैठने इस फिम थोड़ सी बात करते हैं कि उस जमाने में भी लोग हों के जिनों इनको पोस किया था ऐसा नहीं कि जो नहीं यह नहीं का ओगए खुदा नहीं exist करता है आप प्रिटी शूर उस हर जमाने में रहें रहें हैं वो followers हैं तो यह आपकी बात से विल्कुल agree करूंगा कि यह pattern हमेशा से मौझूद था ना यह pattern हमेशा से मौझूद था अब देखें इस्लाम के अगर context में देखेंगी आप तो रसुल आला की 23 साला जिंदगी में तो वहीं का वहीं रहा ना वो तो मक्का मदीना में ही था यह जो सारा conquest हुआ है वो तो एक political endeavor था या वो एक military endeavor था ना उसके जरीए उनका culture मैं तो उनका culture बोलूँगा जो लोग politically motivate होके या अपनी सल्तनत को बढ़ाने के लिए मुक्तलिफ इलाकों को जिन्होंने तलवार के जोर पे या force के जोर पे conquer किया तो उसके साथ उन्होंने अपने culture की वी एक dominance लाने के लिए जिन beliefs को वो follow करते थे उसको भी propagate किया लेगिन वैसे अपने बल पे या अपनी teaching के बल पे तो इसलाम ना वो तो political scenario में एक टाकत के उसके अंदर जो है वो फैला इसलाम ना तो ये सब बाते हैं और आज भी देखें मुक्तलिफ जैसे cults बनती जाती हैं चाहे वो politically हो या societal level पे हो किसी भी domain में हो लोग आपको अंधे followers नजर आएंगे ना जैसे इमरान खान के followers हो गए पाकिस्तान के अभी सिमेरियों में recently अभी वो जैल में भी बन दे लेकिन फिर भी उसके जो है उसके जान चिरतने वाले जगा जगा मौझूद हैं जो ब्लाइंड followers हैं उनको उसकी कोई जिसको कहते हैं कोई shortcoming कोई political shortcoming नजर नहीं आती है वो बस उसको follow करने में लगे हैं तो ये वाला phenomenon मुक्तलिफ तरहां से तो अभी भी मौझूद है follower वाला phenomenon जब हम लोग ज़रा कम information प्रोन थे तब ये वाली चीज़ें बहुत ज़्यादा असान थे मिसाल पर मेडी लेजिस में रसुल ला के दौर में के जिसको कहते हैं कि एक सेकिंड रोकिए एक सेकिंड रोकिए गाई okay so um क्योंकि अभी आदर घंटा मारा हो गया so we are going to have two different join us जब वो आजाते हैं तो पर आम उस पर बात करते हैं मगर थोड़ा बहुत इसलाम की बंगियों पर आप जो बात कर रहे थे कि अगर हम इस्ट्री में जाके देखते हैं कि तो इसलाम पीस्फुली तो नहीं पहला था अब यसी पहले तो मौमद जीओ को कोई मानता नहीं था पिर वो गए और उन्होंने गुंडों को basically अगर बिलकुल तो अभी भी एवंडों में कर नहीं और अगर आप वैसे देखो तो जैसे भी एंडू टेट जो है उसने इसलाम कबूल कर लिया ठीज कै फिर एक सुनी को नाम का लड़का है उसने जाम कर लिया पर एक ब्लम का बंदा है शॉन कुछ कर के उसका नाम है क्याने डा कि अब जा के वो इस्लाम कबूल करके अभी विदलाली कर रहा है तो फिर वो इस तरीके से नहीं जेनरेशन के दिमाग में डाला जा रहा है और उनको ब्रेनवाश किया जा रहा है अब आप यहां की गोरों को उठाओ ना तो वो कहते हैं नहीं नहीं देख रही हैं और इनकी बोलो इस्लाम के ओपर नहीं बोलो गोरियां खड़ी हो जाती है यहां तो यह जो ब्रेन वाशिंग हो रही है अब सबसे फ्रेश यहां पर भी यह ट्रेंड मैंने देखा है को एक और साल से के अच्छी औरत का भाई गोरे खड़े होकर यहां पर बोल रहा है अच्छी औरत कौन है तुम्हारे इतने शोहर नहीं होने चाहिए तुम्हारे इतने पार्टनर्स नहीं होने चाहिए तुमको यह पहनना चाहिए तुम इंटरनेट पे क्या पोस्ट कर रही हो तो इसके पीछे भी मैं यह देख रही हूँ कि जो चंद पाड़कास्ट सेना जन्होंने चला जो बिल्कुल होई नी मिसाजिनिस्त हैं एंड्यू टेट की तरह वह एक पाखलों की तरह पैल रहा है यहां पर और एटी एंड जाकर एंड्यू टेट ने भी क्या कहा था कि वैस्ट ने तो अपने आपको सिविलाइज ससाइटी नहीं रही है तुम वहां की मुस्म ससाइटी यहां के अपर बिल्स, तो त्रेटी ने आफिन परी यह साफ में गोणा दिधी लोग एंड्यूिशन ही यहां के फीडि कि अ चाहिए ने क्यां अै मर्द ब्रुल् опас अ यह लोग घिया हुग outta reference यह वो रह nasa FROM Tine good पीछे ये सारे मुसल्मान निकलते हैं आपे बिल्कुल देखे ना ये जो ब्लैक और वाइट टाइप की जो आइडियोलोजी होती है वो ऐसे ही लोगों को एट्रेक्ट करती है जैसा इसलाम भी है ना ब्लैक और वाइट ना खुध जो करणे हैं इसके उपर कोई नजर सानी नहीं है यह कि ना जिना करना गलत है मिशाल के पर वाइट है या आउट अऊट आफ वेड लॉठ सेक्स करना गलत है लेकिन लौंडी के साथ ना निकाह करने की ज़रुष्ष है और नहीं उसकी किसी consent की ज़रूरत है वो आपकी एक property है तो देखें ना आप ये internal जो contradictions हैं आप किस तरीके से इसको लेके चलेंगी उसके पीछे जवाब क्या होता है भाई ये तो अल्ला का हुकम है यानि कि आप blindly इसको मान रहे हो ना आपने कोई objectively आपने कोई philosophically किसी तरीक सब्सक्राइब करना गलत लॉंडी रखना बिल्कुल सही है और एक से व्यादा ही रखना सही है अपनी बात काटरी मेरे पास एक मुसल्मान आया था एक दफ़ा उसकी वीडियो भी है यहाँ पर तो वहां कि मुझे गालिया दे रहा था तेरे साथ तो यह करूँगा मैं तर सब्सक्राइब करूँगा तो मैंने उसे पूछा मैंने का शादी से पहले तो जिना गुना है कहना नहीं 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 तुम्हारी जैसियों के साथ हलाल है यहीं नहीं कि लॉंडी कोई नॉन मुसलिम्स भी हो ना तो उसके ओपर यह अगर जड़ जाएं तो इनके लिए हला करना वो आपकी बेहस्ट पे किस तरीके से आप उसको इस्तुमाल करना चाहें तो यह सब बाते हैं और यह जैसे अन्विटेट वगेर का आपने जिकर किया यह लोग भी उसी किसम की एक ब्लैक एंड वाइट और बिलकुली या तो यह होगा या तो फलाँ चीज सही है या फलाँ चीज घलत है इसकी बुनियाद पर यह लोग जैना इनका पूरा कॉंसेट दिका हुआ है कि ये सही है और वो वो वह गलत है लेकिन बात वही है कि वेस्ट का अपना भी कुसूर है इन लोगों को इतना अपीस किया है इतना पीस किया है कि लोगों ने एक पॉलिटिकल स्पेस बना ली है और अब देखें अब ये जब ये चीज कैसे सबसाइड होती है क्या कोई मेजर क्लैश होगा उसके बाद ही मेरे खाल में सबसाइड होंगी सारी की सारी चीज़ें दोबारा से चीज़ें जो हैं वो रियमर्ज करेंगी न उसमें से क्योंकि अभी पॉलराइजेशन पॉलिटिकली भी बढ़ती जा रही है ऐसे ही लोगों का जोर जोरा है क्रम्प की सूरत में या जो बड़े-बड़े आईडियलॉग्स जगा-जगा पर बैठें में वो भी इसी किसम की ब्लैक एंड वाइट टाइप की बातें करते हैं कोई नुआंस नहीं पता उन लोगों को बिलकुल ही बेसिक किसम के पॉलिटिकल नारों के उपर लगा के अपनी एक पॉलिटिकल क्लाउट बढ़ाते हैं और एंडू टेट को आप क्या समझ रहे हैं या एंडू टेट जैसे लोग हैं को पता है ना कि दो बिलियन पोटेंशिल लोग मुझूद हैं जो इनके फॉलोवर्स बन सकते हैं अगर यह सब बातें करेंगे पुरान बड़ अच्छा है और रसूल अल्ला की जिंदगी बड़ी अच्छी थी देखो वो कितना स्टॉंग मैन था तो मधरी आप यह सारी बातें हैं वाभाई नोग करें आफेम जैखोके साथ मिलकर आएं और आपको शेहों किया इंशियां पता आपको कि यह घिदए एक नी एक था महां पर इतना कि इतना खराब महॉल यह दस ताल के रहे बाद है. मैं एक अब निसके साथ माह थे, हम लोग टक्सी के लिए थे और एक कपल खाला था था इए। हम है कोई टक्सी रोके ही नहीं पिकीन गहीं है। और हम खड़े आप एंप यहाद अगा है। कि लग अग कुछ टक्सी बादे पुटल से अधिंड थे जांग है। तो फिर फाइनली जा आकर एक बंदे ने टैक्सी रोकी हम बैटे वसमें हम नेका यह क्या है वह उठा लिया तो कहता है नी नी वह यहां पर आतको प्रोस्टिटूट्स खड़ी होती है ना तो हर कोई समझता है कि तुम लोग भी प्रोस्टिटूट्स हो फिर उसके बाद इस पासपोर्ट मांग था क्योंकि मैं के डे थी मेरी फ्रेंड नी याई आई तो फिर उसका ने एक बाद आए पासपोर्ट दो है ना इस वह थेंड़ आए तो प्रोस्टिट लड़की आती है बहुत और वह तो इस तो आने तो इतना देखा चार दिन में दुबाई में तो य सारी याशी की तो हाँ है थे हमें जो पता है कि पासपोर्ट में आप है नोग्सी देखो मगां यह चीज सव का माइंड सेट नजर आता है अल्ला का तो उसे तो यही अंदाज़ा होता है कि किसम की सेक्सिस्ट जो अप्रोच है या जो उसका पूरा तास्र है वो तो बिलकुल साफ जाहिर है ना कि अल्ला जो यह वो किसी कोई पेट्रियार्क ही हो सकता है कोई औरत निकलेगा पीछे से यह बात पूरी पुरी पक्की है कोई ऐसा बंदा मुझे ऐसा लगता है कि जिसने भी दिखा है उसको औरतों से बड़ी नफरत थी I think he didn't get much क्योंकि जो बातों से दिखता है और एक जो नर्सिसिस्टिक काइंड ऑफ बंदा हो या जो एक जो नर्ड होता है यह नो अपनी बच्पन में उसको कोई लड़की मिलती नहीं है पर इसमसे उसके हाथ में पावर आजाती है यही कहना ना कि मैं जो हूँ एक रात में मैं इतनी लड़कीयों के साथ वहां गया था और मेरे पास इतनी वह होती है अगर आप देखो तो भई जो बंदा इतनी ओरतों के साथ था उसके बच्चे बहुत ही कम यानि कुछ मामला तो था उसका I think क्यूंके उसका या तो he was incompetent maybe या उसको बच पहले मिलती नहीं थी लड़कीया और एकदम से फिर उसके बाद पावराई उसको लड़कीया वो you know he got all that मगर I don't think कि वो इतना बड़ा जो दिखाता है ना मने आपको basically मैं कहने वाली हूँ कि जो तोपे जादा बोलती है क्या है वो कहावत है ना जो बोलते जादे हैं उनमें दम नहीं होता तो I think उसको compensate करने के लिए आप खुद देखो कि कहीं का बादशा है right उसकी एक image बनी लिए माचो की अब जैसे एंडू टेट है उसकी image बनी लिए right अब हमें बड़ा चलता है उसका तो खड़ा ही नहीं होता अब लोग क्या कहीं है यह तो सारा दिन बैट के अलफा मेल कर रहा है इसका तो खुद काम नहीं कर रहा है तो compensate करने के लिए फिर वो बढ़ा पढ़ा के अब यही होता है internet पे लोग आकर अपना size बढ़ा कि मेरे इतने size का है वो compensate कर रहते हैं क्योंकि उनका बहुती ही जोड़ा है तो that's I think that was the thought process behind Mohamed जो उन्होंने चीजें लिखी हैं अरतों के बारे में केस से पहले के कोई मुझे पे शक करे मुझे जो है वो ऐसे हालात पैदे पैदा कर लेने चाहिए कि लोगों को मेरी जिसको कहते हैं मेल टाकत पे या मेरी उसके अपर कोई शक महसूशना हो और उसके पीचे जोड़ साइकी भी यह भी हो सकती है कि क्योंकि खदीजा के साथ जब चादी हुई तो she was very much older और पैसा भी हो नहीं का था तो उनने थोड़ा कंट्रोल में रखावाता है महबसा आपको तो उसके उनकी नावाइफ थी इतना वह नहीं आपको तिकता है तो वह कंट्रोल में थे तो उसका भी बदला मेरे ख्याल से I see it in the way Quran is written के तुमने यह नहीं करना है तुमने वह नहीं करना है तो वह भी उससा उसमें I personally think मैं अगर जब deep thinking में जाती हूं and I try to think from his brain right के वह क्या सोच रहाता हूं और यह क्या इसका नतीजह हो सकता है तो this could be one of the aspects of it बिल्कुल यह भी बात है और दूसरी बात यह भी है के उस middle ages के time पर जहना खुद को powerful दिखाने के लिए यह भी एक तरीका था ना जो भी rulers होते थे या बड़े लोग उस जमाने के होते थे के उनके नीचे कई औरते होती जी ना उनके हरम में कई औरते होती जी तो यह भी एक power को या अपनी power की consolidation का एक तरीके कार था ना तो उन सब उन सब सुरतिहाल का बिलकुल रसुल अल्ला ने भी फायदा उठाया और वो बिलकुल वैसे ही थे जैसे कोई भी conqueror या कोई भी leader military leader या political कोई leader होता है उस जमाने का middle ages का वो बिलकुल उसी की तरह तरह थे ये सारी बाते तो इन लोगं की अपनी वो है ना किंके उनको नभी समझते हैं अगर हम objectively उनकी life को study करें तो वही कुछ करते वे नजर आते हैं जो उनके हम असर लोग उस जमाने में कर रहे थे political power को हा बिल्फुल बिल्फुल ऐसी वात है तो ये है मात नहीं जितना ये वो चीज है कि मगर I think it's good कि अब ये चीज जो खुल के सामने आरही है तो मैंने खुद देखा है in 2000 and from 2019 to now कि कितने लोगों से मेरी बात हुई है जो question कर रहे हैं आब और मुसलमान पहले अगर आप देखो तो मैं मुझे आद एक्स मुस्लिम टर्म कितनी वह होती थी कि कोई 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 सुन भी लेगा है एक्स मुसलिम अब जो है अब आप देखो तो हर कोई even मुसलमान भी बोल रहा हो थे ex-muslim term is so much like normalize और इसी तरहां से मैं चाती हूँ कि यह जो blasmy है ना blasmy भी normalize की जाए क्योंकि जब हम यह सवय से मैं तो यह सवय से blasmy नहीं करती हूँ कि मैं मैं किसी की feelings hurt करूँ मैं यह कोशिच कर रही हूँ कि आपकी feelings आपकी strong हो आपकी feelings strong हो जाएं कि मैं यहाँ बैट की कुछ भी बोलूँ आप पे असर नहीं पड़ता है आपका इमान भी रहेगा और आपके रसूल की मैं कौन हो चोटी सी चोटी सी बंदी मैं कौन हूँ तोहीन करने वाली और तीसरी बात तीसरी बात जाने मुहम्माद सहाब भी और अल्लाम्या भी तिने कम जोर हैं कि वो इतना चोटा सा बंदा जिसकी खुद की अवकात कुछ नहीं रहे होगी कहते है कि हमारे अल्लाम्या के सामने तोहाँ कोई अवकात तो इसको करना पड़ रहा है उसको आगे प्रोटेक करना पड़ रहा है तो ये फिर वही बात है you know it's a mental gymnastic game um तो चले truth defense आगे है last five minutes we'll just take a few questions about truth defense के पास भी कुछ है um and then we will go on from there जी truth defense आपके पास कोई क्वेस्टन है अब्दुला के लिए I know he was driving so किस तरीके से ये चीज हुई है and what like मुहम्मद साहब का रहन सेहन था किसने बनाया you know so a little bit if you want to add into that अब्दुला भाई मैं आपसे मतलब अब जैसे आप एक्स मुस्लिम हो गए है तो मतलब बेसिक ऐसे क्या ऐसे वजोहात थे और मतलब इसलाम को लेके क्या ऐसे एतराजात थे जैसे कोई specific एक ऐसी चीज जिसको लेके आपके जहन में कभी कोई सवालात रहे हो जिसको लेके कभी आपने एतराज उठाया हो तो बुनियादी कोई ऐसी वजोहात specific लिए अगर आप बताना चाहें तो जिए वैसे तो जब आप faith में होते हैं कि कोई सवी faith होना कोई सवी belief हो आपका तो number one जो condition है किसी भी belief या faith में रहने की वो मख़ब के अंदर रहने की वो आपका वही है कि आपका एक unconditional किसम का ना उसके उपर blind belief होना लेकिन जब आप खुद के पहले तो खुद अपने ही religion की सच्चाई की तलाश में निकलते हैं किसी भी वज़ा से निकलें आप वो कोई भी point हो सकता है हो सकता है आप मजीद जानना चाहरे हों हो सकता है आपके दिमाग में कुछ सवालात हों क्योंकि जब अब ऐस सच अगर जिस किसम के टाइम में हम लोग रह रहे हैं मख़ब की अब वो importance है ली ना life के अंदर मतलब life में कोई एक personal meaning या एक identity के लावा मख़ब की as such कोई usefulness नहीं है ठीक है एक societal coherence मिलती है ह बड़ा group मिलता है हम अपको हम अपने आपको उस group का हिस्सा समझते हैं लेकिन जब सवाल पैदा होना शुरू होते हैं तो फिर बंदा हर nitty gritties में जाता है ना उसकी तो पहले तो मैंने जैसे अपना मालीज ने पहले पूछा था तो एक तो science वाली वजा थी फिर आप इसक चीजों को दोबारा से देखना ना अपनी आँखों से बजाए ये कि आप किसी की interpretation के उपर ब्लाइंड बिलीफ कर लें तो आपने यह नहीं कि एक ब्लाइंड बिलीफ छोड़के दूसरे ब्लाइंड ब्लाइंड बिलीफ के पेडिस्टल पे आ गया तो वो करने से बेतर य ये कि आप अपना अनैलेसिस करें तो जब अपना अनैलेसिस करेंगे तो आपको दर्जा बदर्जा इसमें बहुत सारी चीज़ velvet हैं, पिर history बंदर आते हैं तो वहाँ भी वसले हैं जो जो भी क्लेम किये जाते हैं इन लोगों की तरफ से कि आप इनका टेक्स्ट पढ़ें जो भी ट्रेडिशनल टेक्स्ट है कि फलाँ जगा फलाँ जंग हुई उस जंग के कोई निशानात मुझूद नहीं जबकि हमें पता है कि 4-4-5-5-6,000 साल पहले की सिविलाइजेशन्स आज इनसान ने खोथ के निगाल ली है यहाँ पर 1400 साल पहले तो रिसेंट बात होई न या 3500 साल पहले मिसर ज्यादा पुराना है या 1400 साल साल पहले का रसुलला का जमाना ज्यादा पुराना है तो कुछ नहीं मिलता ना, बातें बड़ी बड़ी एपिक बैटल्स की होती हैं, बड़ी बड़ी इसको कहते हैं, सबसे वादेदार वाला मुझे लगता है, चांद के दो टुकड़े हुए, और पूरी दुनिया में किसी ने देखे ही नहीं, और कहीं नहीं देखा किसी ने, तोई दुनिया में किसी ने ने देखा और उसके जो फिजिकल एफेक्ट्स हैं, आप ज़रा जाके कभी साइंटिफिकली देखें, जो उन्होंने मुखतलिस सिमिलेशन बनाई नहीं हैं, कि अगर चांद टूटा तो जमीन पर क्या हो, क्या हाल है, मतलब एक सिमिलेशन इसल कोई सिनेरियों पैदा होता है, और चांद से कोई ऐसा एस्टरोइट टकराता है, जो कि चांद को टुकरे करता है, तो उन्होंने तो उसके हिसाब से सिमिलेशन बनाके रखी हैं, साइंस दानों में, तो मैं कहती हूँ कि इस्लाम तो ऐसा वो गुबारा है, यहां से पक्ड जा गई है ना, वो आज के बने के समझ में नहीं आती है, और इनके दिमाग में मुझे यह बोला आता था था ना, कि देखो यह शेतान तुमको बैकारा है, ऐसा सोचो भी नहीं, ऐसा सोचना भी गुना है, ठीक है ना, तो बन्दा वो सोच भी रहोता है ना, तो उस पर पर सा आजाता है वसी जगह पर, so we have so many things जो यहां पर आप में देखने हूं लाइक, और तो अधिकल, एथिकली देखा जाए, जो एथिकल कॉन्फिक्ट्स हैं, इसलाम के अंदर भी और जर्नली, रिलिजिंस के अंदर भी, वो भी एक बहुत बड़ी वजा होते हैं ना, ल इसे ही है, और इसलाम कोई exception नहीं है इसके हवाले से, जी, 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 और अब्दुला भाई, on the other hand, हम अब जैसे आपने scientific logic की बात की के चले, आपने इसलाम के उपर जब आपने अपने लेवल पर तहकी की, तो कुछ scientific basis आप डून रहे थे और कुछ वैसी सवाल जवाब, साइंस को एक बेस और मायार बना के वो इसलाम को सच्चा थाबित करने में वो एक ये नया हत्गंडा इजात किया तो इस पे आप क्या कहना चाहेंगे? जे. साइंस को कहते हैं कि साइंस जो हर वक्त बदलती रहती है, यह नों का बिलकुल पैट जो है ना जुमला है, कि साइंस तो हर वक्त बदलती रहती है, हमारे पास तो absolute इल्म है, हमारे पास तो objective इल्म है, जो किते आशुदा है ना, किसी supreme being या किसी deity की तरफ से, तो दूसरी मर या उसकी objectively जो basis है, scientific principles की या scientific method की वो truth तक अब तक जितने भी तरीके हमारे पास मौझूद है, वो हकीकत तक पहुँचने का बेहतरीन तरीका है, जो scientific method है हमारे पास, तो आपको करना पड़ता है, जब आप इतना बड़ा claim करते हैं, तो फिर उसको adjust करते हैं, लोग वहाँ पर mental gymnastics करते हैं, interpretation के game खेलते हैं वहाँ पर, कि इसका मतलब ये है, तो उसका मतलब वो है, फिर लफजों की list निकाल के बैड़ जाते हैं, जो लफ़ suit suit करता है, उसकी traditional interpretation को हटा के, जो के हजारों साल से एक solidified, एक concretize किसम का एक view है, इतने सारे scholars का, उस interpretation को हटा के, उसकी modern interpretation क करते हैं, और अब देखें ना, science तो बदलती रहेगी, scientific method को, अब देखें ना, एक सकीन, एक सकीन, एक सकीन, जो reinterpretation की बात हो रही है, जैसे कि आरत के मारने वाली जो आयत है, तो उसको भी जब मैं Google में जाके, जब मैं read कर रही होती हूँ ना, और I know कि बहुत सारे लोग हैं, तर्जुमे के साथ बहुत लोग कम पढ़ेंगे, और भी किसी को आती नी है, तो अगर वो चेंज कर दिया है, वहाँ पर वो बीट नहीं लिखा है उन्होंने, स्ट्राइक नहीं लिखा है उसमें, तो अगर ये इंटरप्रेट कर के इसको एक सॉफ्टर साइट कभी इ इसको आप दिखा है मारो चेंज कर दिया, जैसे कि इन लोग ने किया है, खरी आपना ओल टेस्टिमर अपना पर लेकर आते हैं ये, तो कुरान को समझने के लिए, इनसान को साइंस इजाद करनी पड़ी, क्योंकि जब तक साइंस नहीं आई थी, इनको खुद ही नहीं पता था कि इनको कुरान में साइंटिफेक बाते लिखी हैं, वो जब साइंस नहीं को समझाता है, फिर ये जाते हैं, फिर ये हदीसे पड़ते हैं, और आयते पड़ते हैं, अच्छा, इसका ये मतलब था, तो कुरान समझने के लिए भी इनसान को साइंस इजाद करनी पड़ी, ये दिए ये इनसान को ये जाते हैं, ये जाते हैं, ये जाते हैं, लास्ट अपनी एक एक का सब कोई बोल थे, फिर देन वे गड़े गड़ जो चोर्ड जोर्ड जोर्ड दू जे। होता है उसको अफसोर्स भी बहुत होता है और बड़ी इंटरनल इंस्टेबिलिटी का शिकार हो जाता है ना बंदा लेकिन जो लोग देखें अब ये आजकल जो दुनिया चल रही है ना कोई भी इस चीज़ से महफूज नहीं रह सकता स्केप्टिसिजम से कोई दिन महफूज नहीं रहेगा जिस तरीके की इंफर्मेशन की बंबार्डमेंट है जिस तरीके से इंफर्मेशन की प्रॉपिगेशन है अब देखें ना लोग पाले रहे हैं तो कोई स्केप्टिक नजर नहीं आता था तो अब लोग उसमें अपने जो उनको सिखाए हुए बलीफ्स हैं उनको अपने जो आजकल की इंवाइर्मेंट है उसके साथ रिकंसाइल करने की कोशिश कर रहे हैं तो उनको फ्लॉज नजर आ रहे हैं तो उनको यह सारी शौट से चलें, rationality से चलें और चीज़ों को rush नहीं करें, अगर आप tone down भी रखते हैं, अगर आप religion personal भी रखते हैं, तो वो भी सही है हमारी किसी की भी ex-muslim की या कोई भी जो भी छोड़ता है मजब उसकी ये मन्शानी होती के पूरी दुनिया जो है वो atheist बहिए और नहीं ऐसा होगा गभी ठीक है ना, तो बात यह है कि जिस तरीके से दूसरे शोबों में अकल का इस्तिमाल करते हैं, rationality का इस्तिमाल करते हैं धोकों से बचते हैं और खुले जो जूट हैं उनसे बचने की कोशिश करते हैं वैसे इस मामले को भी आप देखने की कोशिश करें और इस्लाम हो या कोई भी मजभ हो वो लोगों के फॉलो करने से होता है बड़े बड़े मजभ दुनिया में तबाहों बरबाद हो गए उनका नाम और निशान भी नहीं जो के एक वक्त में बड़े डॉमिनेट किसम के रिलीजिंस थे तो बेहतर यह है कि आप इसको रिफॉर्म करें और रिफॉर्म के ऊपर हम लोग अकसर अपने चैनल पे भी हमने प्लैन भी किया है कि हम रिफॉर्म के बात करते हैं इसको किस तरीके से रिफॉर्म किया जा सकता है लेकिन उसके अंदर मसला यह है कि जब आपके पास कोई एग्रीड अपॉन पोजीशन ही नहीं है तो आप कैसे रिफॉर्म करें यहां तो हर बंदा जो है वो अपनी अपनी इंट्रिप्रेशन लेके घूम रहे कि नहीं तुम गलत बोल रहे हो वो सही है मैं जो कहा रहा हूँ वो सही है फलाना गलत है फलाना सही है तो भाई इसको पहले एक नुक्ते पे लेके आए उसके बाद रिफॉर्म पॉसिबल होगा अगर आप चाहते हैं कि इसलाम रहे या कोई भी आपका रिलीजन रहे तो बगएर रिफॉर्म के बगएर प्रेजेंट बैल्यूस से उसको अलाइन कि आप सर्वाइव नहीं कर सकते आपने रिलीजन को चले तेंक यू सो मजच आप कुछ बोलना चाहेंगे आपके साथ में रहा हमारा इसलाम में एक रिफॉर्मिशन के हवाले से आपने बहुत अच्छी बात कई और अभी मतलब यह ना कि इसलाम में एक रिफॉर्मिशन की तो खेर हमें गुंजाइश इतनी नजर नहीं आती और फिर एक जो होता है कि अलग अलग इंटर्प्रेटेशन जो हम देखते हैं जिसकी वज़े से एक जो एक तलाफ पैदा होता है मुक्तलिफ फिरकों में और सबके अपने अपने अलग अलग स्कूल्स अफॉर्ट में तो यह एक और जादा थोड़ा एक पेचीदा सा एक कॉंप्लेक्सिटी बढ़ जाती है तो बिल्कुल मैं टोटली अगरी करता हूं आपके साथ इस उसमें बाकी यह है कि जैसे के दु जो है वो मौडनिजम के साथ में हमें उतना कंपैटिबल इतना होता हुआ नजर नहीं आता है इन रियालिटी इसलाम उसके थोड़ा अपोजिटी जाता है आपिशा तो जी बिल्कुल जी अच्छा मैं इनकी तस्वीर एग रही थी अबदुला जी लगाई ही है मैंने का य इसी मेंटलिटी जाने कलनी है इसी जब नौ फैंस मकर मैं जब बहुत ही खुबसूरत गे मर्दों को भी देखी हुआ तो मैं कहती है यार वट वेस्ट अफ़ा मैं इसी तांसे मुझे या भी लना चारी वाट वट वेस्ट अफ़ा मैं सेरियस्टी चले थेंक यू झाय को ही बहुत है जही वाट बहुत ही खुक्री अक्ष इन्सान को यह को कियो हमको यहां तक लाया है कि आज मुझे-हां से इस तरही के देख यह अगर यह किई नहीं नहीं होती ना इनसान के अंदर तो ना पनी टापकर नबास गाडी होनी थीफ-बढ सी सवाल पूछें और सवाल अगर आपको ऐसा लगता है कि आप उससे वह हो रहे हैं तो छोड़की चले जाओ इनो ने जैसे का के रिफॉर्म करने में गुंजाईश नहीं है नहीं है मगर फिर भी जब हम मरोर तरोर के साइंस निकाल सकते हैं गुरान में से तो भया हम यह मरोर तरोर के उसको रिफॉर्म भी कर सकते हैं इस जाने से पहले इस वीडियो को लाइक शेर और इस चैनल को सब् स्क्रिप्शन में मिल जाएंगे आपकी सपोर्ट मेरे लिए बहुत माइने रखी है